गर्मियों में अपनी बेस को मैट कैसे करें, ऑयल फ्री कैसे करें और साथ स्वेटिंग को कैसे कंट्रोल करें, आज की वीडियो इसी से रिलेटेड है। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं आमना और मैं आपके लिए बहुत सारी बेस से रिलेटेड वीडियो लाती रहती हूं। और हाँ, मेरी वीडियो में आपको, मेरे चैनल पे आपको आपकी स्किन के मुताबिक, चाहे आपकी स्किन ऑयली हो, ड्राई हो, किसी भी अंडरटोन की हो, सबकी इन्फॉर्मेशन मिलती है। तो अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो बने रहिए इस वीडियो में और मेरे चैनल पे, मेरे चैनल को कर दें सब्सक्राइब और वीडियो को कर दें लाइक। चलें जी, अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट। आपने अगर अपनी बेस को सेट करना है, ऑयल फ्री रखना है और साथ में साथ स्वेटिंग से भी कंट्रोल करना है, तो आपका जो बेस्ट साथी है वो है loose powder. You can take loose powder जिसमें बहुत सारे शेड्स होते हैं। इसकी डिटेल वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ, मेरे चैनल पे आप विजिट करें, आपको मिल जाएंगी। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगी कि loose powder क्या होता है, translucent powder क्या होता है, इस पर डिटेल से वीडियो मौजूद है। आज हम जो डिस्कस कर रहे हैं कि हमने अपनी बेस सेट करने के लिए ड्राई स्किन, Oily स्किन के लिए बात कर लेते हैं।
सबसे पहले बात कर लेते हैं।
अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आपने translucent powder को और loose powder को कैसे यूज़ करना है, मेरे पास डिफरेंट किस्म के हैं। मैं जो आज आपके साथ ये तीनों ब्रांड शेयर कर रही हूँ, ये पाकिस्तान में इजीली अवेलेबल है। फेस इट और ये जो ब्यूटीफाई बाय आमना है, ये मैं आपके साथ पहले भी शेयर कर चुकी हुई हूँ। आज जो मेरी सबसे ज़्यादा फोकस रहेगा वो है ये ग्लैमरस फेस का loose powder जो मैंने अभी रिसेंटली ऑर्डर करके मंगवाया। इसके साथ अगर आप देखें तो एक आपको इस तरीके से ब्रश भी मिलता है, जिसको इस तरह ओपन करने से इसके साथ ये ब्रश दिया गया है जो कि आप देख रहे हैं, ठीक है। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आपने किस तरीके से translucent powder को या loose powder को यूज़ करना है, आप अपने स्पॉन्ज पे इस तरीके से स्पॉन्ज को ड्राई यूज़ कर सकती हैं। स्पॉन्ज के ऊपर इसको लेंगे, अच्छी खासी मिकदार आप लेंगी क्योंकि आपकी स्किन ऑयली है तो अच्छी खासी मिकदार लेंगी एंड then you आप इस तरीके से अपने फेस पे इसको डैप कर देंगी, ठीक है। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप इसको, एक और तरीका है उससे भी मैं बताती हूँ, उसको कहते हैं बेकिंग का तरीका। बेक भी कर सकती हैं आप उसके साथ अपनी बेस को, क्योंकि आप Oily स्किन हैं तो आपकी स्किन पे जब ये translucent powder या loose powder जाते हैं तो वो आप ये बेकिंग का प्रोसेस होता है जो मैं ये इस वक्त कर रही हूँ। इस तरीके से हाथों पे आप लेंगे ज़्यादा सारी वो मिकदार को और इस तरीके से उसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। आप चाहे अपनी क्रीज एरिया में लगाएं इसको, जो आपकी आइज़ के नीचे का एरिया होता है वहाँ आप इसको सेट कर सकती हैं। अपने पूरे फेस को आप इस तरीके से सेट कर सकती हैं जिस तरीके से ये मैं आपको दिखा रही हूँ। थोड़ी देर आप इस तरह रखें इसको और देन आप फिर इसको ऐसे करके रिमूव कर दें। तो ये आपकी जो बेस है वो परफेक्टली सेट कर देगा और आपकी स्किन को बिल्कुल स्मूथ कर देगा, इवन कर देगा और ऑयल को कंट्रोल करेगा। ये तो है अगर आपकी स्किन ऑयली है, ठीक है। और अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप इसको किस तरीके से यूज़ कर सकती हैं, ये भी आज की वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो वीडियो को आपने एंड तक देखना है। बहुत सारी इंफॉर्मेशन है आप आपके पास, मुख्तलिफ टाइप्स और मुख्तलिफ तरीक़ों से मैं आपको बताने वाली हूँ। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो फिर आप इस तरह का कोई भी ब्रश लेंगी और फिर आप उसके साथ इसको अपने पूरे फेस को मेकअप एप्लीकेशन करने के बाद इस तरीके से आपने छोड़ सेट कर देना है। यानी कि इस ब्रश के साथ पूरे फेस पे आपने सेट कर देना है बस। और क्वांटिटी आपने थोड़ी लेनी है, ज़्यादा क्वांटिटी नहीं लेनी, क्योंकि अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी ले लेंगी तो आपकी स्किन ड्राई है तो फिर वो आपको शायद कोई क्रैक होने का खदशा होता है। लेकिन क्योंकि गर्मियाँ आने वाली हैं तो इतना ज़्यादा इशू इसका नहीं होता। अगर आपकी स्किन ड्राई हो तो आप इसको इजीली यूज़ कर सकती हैं। अपने किन किन एरियाज़ पे करेंगी, अपने अंडर आइज़ के नीचे कर सकती हैं। वो एरिया जो आपके क्रीज करते हैं लाइक नोज़ का एरिया हो गया चिन का एरिया एरिया हो गया, यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑयल होता है ऑयल सिक्रीट होता है तो इन जगहों पे परफेक्ट रहता है अगर आप loose powder को यूज़ करती हैं या translucent powder को यूज़ करती हैं। Translucent powder मेरे पास यहाँ पे ये ब्यूटीफाई बाय आमना का है। मैं अपनी पहली वीडियो में भी आपको शो बता चुकी हुई हूँ कि इनमें फ़र्क क्या होता है तो आप काइंडली जाके वो देख सकती हैं। फ़र्क आपको मैं अभी भी दिखा देती हूँ, ये देखें। जो translucent powder होता है वो ये बिल्कुल वाइट कलर का होता है, जैसा कि ये आप देख सकती हैं। ये कुछ इस तरह का होता है। इसका कोई कलर नहीं होता, जबकि जो loose powder होता है उनके शेड होते हैं। और आज जो मैंने शेड इसका लिया मैं इसका नंबर ये देखें। इसका मैं नंबर भी आपके साथ शेयर कर देती हूँ। इसकी काफ़ी अच्छी कवरेज है, क्योंकि जो translucent powder होते हैं, उनमें क्योंकि कलर नहीं होता तो वो कोई कवरेज नहीं रखते। लेकिन जो loose powder होता है, क्योंकि उनमें कलर होते हैं, वो साथ साथ आपको किसी हद तक जो है वो कवरेज भी दे जाते हैं। आपकी स्किन को एक बहुत मुख्तलिफ़ किस्म की जो अगर डिसकलरेशन है, उसके लिए भी ये डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं आप। मैंने पिछले अपने कुछ अर्सा पहले जो स्कूल गोइंग गर्ल्स हैं, उनके लिए ये वाली जो translucent powder है और जो loose powder है वो शेयर की थी, उनकी एक बेस बनानी बताई थी। उसका रीज़न यही थी कि जब आप कॉलेज जाते हैं, स्कूल जाते हैं, पूरा दिन आपका जो बेस होती है वो लगी रहती है। बार बार आपके लिए शायद रीटचिंग का टाइम नहीं होता तो आप translucent powder या loose powder को यूज़ कर सकते हैं। तो ये है फेसिट का रिज़ल्ट, बहुत ही अच्छा है, बहुत ही ज़बरदस्त है। इसीलिए ये आज की वीडियो में आपके साथ मैंने सॉरी फेसिट का नहीं है, ये है ग्लैमरस फेस का। ग्लैमरस फेस का जो ये पाउडर है, ये मैं आपके साथ जो है वो इसीलिए शेयर कर रही हूँ ताकि आप जो है इसको बाय करें। बहुत ही सस्ता है 500 की रेंज में आपको इजीली मिल जाएगा, शेड्स में है, अवेलेबल है। ये शेड जो मेरा, मेरे पास इस वक्त है, ये है, अब मैंने ये पकड़ा हुआ सन सन सनशाइन ज़ीरो सेवन। ये शेड जो है वो फेयर टू मीडियम स्किन के लिए बहुत अच्छा है। अगर आपकी स्किन मीडियम है, मीडियम नॉर्मल सी है, फेयर है, एक्स्ट्रा फेयर है, तो भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आपकी फाउंडेशन को बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग बना देगा। ये मैंने आपके साथ शेयर कर दिया कि ये translucent powder है, ये कोई रंग नहीं छोड़ता और जो ये है ये कलर और कास्ट इसमें होती है। इसमें कलर होता है कि आपकी थोड़ी थोड़ी जो बहुत पिगमेंटेशन या कोई डार्क स्पॉट्स या कोई प्रॉब्लम है तो उसको भी ये हाइड करता है। हाईली रिकमेंडेड ग्लैमरस फेस का ये loose powder आप डेफिनेटली यूज़ कर सकती हैं अपनी बेस को लॉन्ग लास्टिंग और फिक्सिंग कर प्रॉपर्टीज़ देने के लिए। अच्छा, अब एक और जो आ, मेरा मोस्ट फेवरेट तरीका है फिक्स, fixing powder को लगाने का, यहाँ तक आपने देख लिया, मैं इसको रिमूव भी कर देती हूँ। जब आप इसको रिमूव करते हैं तो आप देख सकते हैं कि ये आपको एक स्किन पे दे रहा है कलर, यानी कि आपकी बेस को सेट भी कर रहा है। अब ये इसको सेट देखें तो इसका कोई कलर नहीं है, इसको मैंने मिक्स किया, इसका कोई कलर नहीं है, जबकि ये आपकी बेस को एक प्रॉपर कलर दे रहा है। अच्छा, एक और तरीका जो कि मेरा यूज मैं यूज़ करती हूँ वो ये है कि मैं इस स्पॉन्ज को फिक्सिंग स्प्रे के साथ गीला कर लेती हूँ थोड़ा सा। ये एक वो तरीका है, अगर आपने बहुत ही नेचुरल तरह किस्म की बेस बनानी है तो आप इस तरीके से लेंगी और ये आपके आ जाएगा और इससे आप अपनी बेस को, बेस के अंडर आइज़ को नीचे से सेट कर देंगी इस तरीके से। ये बहुत अच्छे से आपकी बेस को सेट कर देगा। आपकी जो पिगमेंट वो है, क्रीज एरिया है, उस पर आप इसको लगा सकती हैं, नोज़ के इर्द गिर्द लगा सकती हैं। तो उससे क्या होता है कि सेटिंग स्प्रे और जब फिक्सिंग पाउडर जो है, जिसको translucent powder आप कहते हैं और साथ में loose powder कहते हैं, जब वो मिलते हैं तो आपकी जो बेस है वो बहुत ज़बरदस्ती नेचुरल सी बन जाती है। ये तरीका है मेरा जो कि मैं जिस किस तरीके से अपने बेस को सेट करती हूँ। इससे क्या होता है कि आपकी एक हैवी लुक भी नहीं आती, केकी लुक भी नहीं आती और सेटिंग स्प्रे और loose powder मिलके आपकी फाउंडेशन को बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग और बेस्ट रिजल्ट देते हैं, मैट कर देते हैं, ऑयल फ्री कर देते हैं। तो ये तरीका आप डेफिनेटली यूज़ कर सकती हैं। तो ये थी मेरी आज की वीडियो, आप लोगों को कैसी लगी? आपने ग्लैमरस फेस का ये जो आ, है पाउडर वो ज़रूर यूज़ करना है, मेरे साथ शेयर करना है इसका रिज़ल्ट। और अगर किसी ने यूज़ किया भी हुआ है तो वो नीचे कमेंट में शेयर कर सकता है। ग्लैमरस फेस वालों ने क्योंकि इसके साथ ये ब्रश किया है, इस ब्रश के साथ भी इसको डायरेक्ट भी लगा सकते हैं और लगा के अपनी बेस को सेट कर सकते हैं इस तरीके से। ये ब्रश अच्छा है इनका काफ़ी, तो आप इसके साथ भी इसको सेट कर सकते हैं अपनी बेस को। तो ये कुछ तरीके होते हैं, कुछ पार्लर सीक्रेट्स होते हैं जो कि अगर आप यूज़ करें तो आप अपनी बेस को बहुत ज़्यादा फ्लॉलेस और खूबसूरत बना सकते हैं। घर बैठे बैठे ही आपके साथ जो है वो एक ज़बरदस्ती फ्लॉलेस ही आपकी बेस बन जाएगी, पार्लर जाने की आपकी कोई ज़रूरत नहीं रहेगी। तो ये थी मेरी आज की वीडियो, कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। मैं मिलती हूँ अपनी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तो हमें मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।